सम्राला के मंजली गाउंव में एक युवक की निहंग सिंग द्वारा पिटाई के मामले में पुलिस ने तीन निहंग सिंग और उनके तीन साथियों को गिरफतार किया है निहंग सिंग भागने ही वाला था कि पुलिस ने इलाके की घिराबंदी कर उसे पकर लिया हत्या कांद के तीन अन्य आरोपी फरार हैं जिनकी तलाश की जा रही है इसी बीच पता चला कि निहंगों ने गाउव में पंचायत की जमीन पर जबरन कबजा कर लिया है और चावनी बना ली है डीएसपी हरविंदर सिंग खैरा ने बताया कि मृतक के पिता के बयान पर पुलिस ने नौ लोगों को गिरफतार किया है उसके खिलाफ हत्या का मामला दर्च किया गया था निहंग जब भागने का मौका ढून रहा था तो पुलिसों से पहले ही पकर चुकी थी जब भागन से पुत्तर दलीप शिंग वर्में ब्यान करती कराया गया सिंग कि उदा लड़का अवतार सिंग जैसे उमर करीव उचापी साल होली पिंड़तूं उदे किसे मजाली कला लड़की ड़ी से ना लड़की अपने करोंच लेगी सिंगी उदे सवांध वेचे नहा जब जाए एक करसेवक सिंग सेवक नादा न्यांग सेंगा जिनने अपना पड़ावनाया सिगा पिंड़ बुलेवाल पंचाती जिमीं जिवेच को पड़ाविया नहीं कभजा करके बढ़ाया थी और उस पड़ाद वेचे ना देटे बाकी न्यांग सिंग उभी नाल सिग जो अवदार सिंग उदा फादर परवारों देपोंचे न्यांग सेंग को सेंग होनी ही उन्हान अपनी गड़ी जी पठा आगे मजारी कलाव पर जिड़ाव उते लिए उत्यागे उसको पर दादीब सिंग लाटी ना रक न्यांग सिंग जिगा बहुत शिरार्ती है उस द बार वाड़े वेच बैड़ सेंग अपनी गड़पतानी शुरू कीती ता लाटी जड़ा सिगा एने तेक तो वीर ने आपसोचर उन्हान मुंड़ा सिगा उन्हान शुरू करता कि तुर साड़े प्रंडी लड़की है कि उधे वारे तुरे ता क्नो सोचना तकी गड़पत अपना टाम पास करना जिगा दे पार जंदी जारी वेच जिगे सब्स पार्टी जाके नहीं उन्हान सार्या नोटे के रापा की रॉंड़प कीता जिड़े वेचे को सेवक सेवक हो गया हर्प्री संग हो गया हर्दीप सिंग बलवंदर सिंग इजर नाले दे हो और के रेकों इत्र शी आन्ण फिर किता है इन जार्व फिर फोड़पार कीता है तो ऐंदर नहीं अनलेश हो गया हर्वेच जी नरा जिर्फटर के रावेच लाओक नन्हान हम खाले वेचे नतालन कि बलोचे कीते है और कोई वेपन से ना दे कोई कोई ने लाएना की से लाग वेश करें लेना काफूर माट लहांगे पर दूसर माट लेया कि आके फड़र रिड़ी है वक्ष एंगल ते जा अधी एन्युफिकेशन करांगे कि होर भी है तो लावा के थे होर थी ना ने को भी वार्दात कीती है जा होर के थे हुए है में दे क्राइम देन वालों होंगे तो दुराने और माड़ी है ना दी गलबात भी हो समझने आफ़ दो